जब आपको मालूम ही है कि आपकी सरकार आएगी, जैसा आप दावा करता मैं नहीं बोलता, तो फिर छः महीने बाद इसके आगे की प्रक्रिया भी हम कर लेंगे। अगर मोदी सरकार की नीयत साफ है तो संभव है ऑर्डिनेंस के के जरिए ये कानून को लेकर आना, ऐसी ऐसी बात नहीं है। और हम ये भी बोल रहे हैं कि सी ए सी ए पी की जो आपकी कैलकुलेशन है, बेशक हम उसके साथ सहमत ना हो, आप तेईस फसलों के ऊपर पहले ही एम एस पी का ऐलान कर रहे हैं, बेशक हम सभी फसलों के ऊपर एम एस पी मांग रहे हैं, तो आपके पास पहले तय किया हुआ फार्मूला है जो सरकार ने अपनी मर्जी से लाया है A two plus F L का, बेशक हम उसके साथ सहमत हो चाहे ना हो, आप उसी के आधार पर खरीद की गारंटी का कानून बना सकते हैं। अब C two plus fifty percent आपके द्वारा जो सी ए सी पी में लिखा है उसी के द्वारा अगर उसको लागू करेंगे तो हमारा हमारा अब जो रेट्स है गेहूं अथवा धान का, तो एक हज़ार से प्लस रुपए आपको देने पड़ेंगे। चलो ये आगे की बात है, उसके ऊपर चर्चा हो सकती है, आगे बढ़ा जा सकता है C two plus fifty percent के ऊपर, लेकिन इसके बीच में बाधा नहीं आनी चाहिए कानून लाने में। और इसी तरह से हम कैलकुलेट कर सकते हैं गन्ने का C two plus hundred percent, ये कैलकुलेशन की बात है। आप पहले कानून लाने का निर्णय ले लीजिए तो ये मोर्चे का सुखद हल निकल सकता है। दूसरा, अब किसान और खेत मजदूर की कर्ज माफी का सवाल है, ये तो आपके टिप्स के ऊपर, आप ना देना चाहें तो आपकी मर्जी है, क्योंकि सारी बैंकिंग आपको दो दिन में ही सारे आंकड़े दे सकती हैं। पहले आपने हमसे वार्ता की, इस वार्ता से पहले आप सारे आंकड़े इकट्ठे कर सकते हैं, ये कोई बड़ी बात नहीं है, और आप निर्णय ले सकते हैं कि ये कर्ज हम खत्म करेंगे। अगर आपकी पॉलिटिकल will होगी, आपकी इच्छा शक्ति होगी कि हमारी सरकार किसान और खेत मजदूर के साथ बैठ के निपटने के लिए तैयार है, तो हम कर सकते हैं। हाँ, जो बात ये बोली जा रही है कि हमारा तो बजट आ गया है, तो ये देश के कानून में ऐसा नहीं लिखा गया कि बजट के बाद भी सरकार कोई निर्णय नहीं कर सकती है। बजट का प्रावधान अलग से हो सकता है, और जब आप निर्णय लेंगे तो अभी आने वाले समय में गेहूं और धान के ऊपर तो खरीदी है, तो जब आगे जाके बजट का प्रावधान भी किया जा सकता है। आप कानून लाने के लिए ऑर्डिनेंस करके बात आगे बढ़ने का रास्ता तो खोले, आगे चला जा सकता है।
और यही हम बोलना चाहते हैं पूरे देश के समक्ष कि हम इस आंदोलन का सुखद हल चाहते हैं। अब सरकार की मर्जी है वो किस तरह के निर्णय लेती है। सरकार का दावा है कि हम एफ डी आई में जैसे मुक्त व्यापार समझौते में जो बाहर से आयात करेंगे उसके ऊपर जो शुल्क लगा उसको हम बिल्कुल जीरो करने वाले नहीं हैं। तो भारत सरकार को किसने रोका है? वो बयान दे ऑफिशियली, प्रधानमंत्री जी बोले, और एफ डी आई का एफ डी आई में जो समझौता हुआ वो जनतक कर दीजिए, पूरी अखबारों को दे दीजिए कि एफ डी आई हमने साइन किया, निकल के सब आ जाएगा उस एफ डी आई में लिखा क्या है। तो ये इससे हम आगे बढ़ने में सफल हो जाएंगे। और जो लैंड एक्विजिशन एक्ट दो हज़ार पंद्रह है, जो मॉडल एक्ट बोल रहे हैं, हमारा फिर मानना है भी जब देश आज़ाद नहीं था, अंग्रेज कानून लेके आए अठारह सौ चौरानवे का, उनमें यह प्रावधान था कि किसान की मर्जी के बगैर हम जिन जमीन नहीं लेंगे और जहां से खेत मजदूर की बस्ती या किसान को उजाड़ेंगे आगे उसको बसाने का प्रावधान करेंगे। तो अब तो हम आज़ाद हो गए हैं। इस आज़ाद मुल्क में मोदी जी की गवर्नमेंट आने के बाद ये मॉडल एक्ट लाया गया और राज्यों को अधिकार दे दिया गया कि आप किसान की मर्जी, जो उस कानून का प्रावधान का भी जब भी जमीन अधिग्रहण होगी तो सत्तर परसेंट किसान की सहमति आवश्यक है। अब इस कानून के अनुसार किसान की सहमति की जरूरत नहीं है, ये पूरा देश जान रहा है, एक्ट बोल रहा है। तो आप बोल रहे हैं कि हम बाधा बन रहे हैं, हम बाधा नहीं बन रहे, तो आप निर्णय लीजिए कि हम संशोधन ऑर्डिनेंस करके कर देते हैं, तो इस मोर्चे का सुखद हल के आगे हम बढ़ जाएंगे। और बाकी की मांगे इतनी बड़ी नहीं है। लखीमपुर खीरी हमारी मांग नहीं है, दो किस्म की मांगे हैं। वो वो आंदोलन में बायो प्रोडक्ट उसकी पैदावार है। तो क्या आप बोल रहे हैं पार्लियामेंट तो भंग हो गई? ठीक है, बेशक हम ऐसा नहीं मानते, अभी आपके पास समय है, चलिए ये भी मान लीजिए। तो फिर क्या अजय मिश्र टेनी को अभी मंत्रिमंडल से बाहर नहीं किया जा सकता? पूरे देश को सुखद संदेश नहीं दिया जा सकता? ये आपके पास निर्णय है, उनके ऊपर बीस बी का पर्चा है, आप उसको गिरफ्तार कर सकते हैं। तो संदेश अच्छा जाएगा किसान आंदोलन को कि हम आपकी मांगों के ऊपर आगे बढ़ रहे हैं। लखीमपुर खीरी घायलों का मुआवजा बहुत छोटी बात है, वो भी आप नहीं दे रहे हैं। और आप इस तरह की कंडीशन लगाएंगे कि पहले आंदोलन खत्म करिए फिर हम पैसा देंगे, तो मुझे नहीं लगता उचित है। देश जानना चाह रहा था कि गतिरोध कहाँ पर है, तो हम गतिरोध के ऊपर आपके आज वार्ता कर रहे हैं गतिरोध कहाँ कहाँ पर खड़ा है। इस गतिरोध को सरकार को अपनी ओर से खत्म करने का निर्णय लेना पड़ेगा। और भी मांगे हैं हमारी, उनके ऊपर भी चर्चा हुई है, चर्चा करके फैसला तो असल में सरकार को करना है। ठीक है, जैसे हम बोलते हैं नरेगा, आपने पॉलिसी तो बनी है, उसका बजट बढ़ाने का सवाल है, दो सौ दिन करना है और मजदूर को रोजगार देना है, तो ये ये कौन सी बड़ी बात है। आप अभी निर्णय ले सकते हैं।
आपने बजट बढ़ाना है, उसी का कार्यक्रम करना, ये आगे जाके हो सकता है, पर आपकी नीति तो स्पष्ट हो गई। तो ये बातें हैं।
जब जैसे उन्होंने कहा कोर की कमेटी बनाने के
देखिए देखिए सरकार क्या निर्णय ले, हम तो चाहते हैं हमारा काम कीजिए, आप क्या किस ढंग से हमारा काम कर देंगे ये आपकी मर्जी है। अगर ये आप आप कहेंगे कि आप कोर कमेटी या कुछ भी आप बनाएं और किसान लीडर सहमत हों और उसके बाद बोलें कि आप घर को जाएं, ये मुझे लगता है निर्णय उचित नहीं होगा।
कल एक जी कल एक तो कल भी टीयर गैस से शांति वार्ता चल रही है।
ठीक है।
आपने पहले भी कहा था कि ये टीयर गैस बंद करे तो हम शांति वार्ता कर सकते हैं। कल भी टीयर गैस दो बार चलाए गए, उस पर आपका कहना है?
हाँ देखिए, आप भी वहाँ पर खड़े हैं तो हमारी ओर से तो पहले भी शांति थी, अब भी शांति है, ऐसी कोई बात नहीं। अब मुझे नहीं मालूम लगता कि कुछ इस तरह का क्या सामने आता है, जिस तरह से टीयर गैस, और वो भी बहुत कम, मुझे लगता है एक दिन में शायद एक एक, एक, एक आध बार। तो मुझे लगता है ये वार्ता से पहले उचित नहीं होगा। सबको संयम बरतना चाहिए। हम सभी देश के किसान, मजदूर, युवाओं सबको बोलना चाहते हैं कि हमारा पीसफुली ढंग से protest कर कर इसको आगे लेके जाना चाहते हैं। ये आंदोलन हमारी ओर से पूरी तरह पीसफुल रहेगा और इस इस आंदोलन को हम पीसफुल रख के हम जीत की ओर बढ़ रहे हैं। आप देखेंगे सब मांगों का हल होगा।
आपके आंदोलन में कोई हाईजैक करने कुछ पार्टियां जुड़ चुकी हैं, कोई खालिस्तान के नारे लगाता है, कुछ आपके आंदोलन को खराब किया, आप उस पर क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, हमारा आंदोलन के ऊपर पूरा नियंत्रण है। ये आ, कुछ चैनल ये गलत प्रचार प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। हमारा किसान मजदूर की मांग के अलावा कोई और एजेंडा है ही नहीं, तो उसको जबरदस्ती हमें बदनाम करने के लिए बोला जा रहा है। ऐसा बिल्कुल नहीं। हमारा नियंत्रण है पूरी तरह अपने आंदोलन के ऊपर और हम सरकार से वार्ता के माध्यम से अपनी बात को रखकर मसलों का हल चाहते हैं। हाँ, अगर सरकार जानबूझकर हमारे हमारी मांगे नहीं मानेगी तो फिर उसके आगे बढ़ना या आंदोलन को आगे लेके जाना ये हमारी मजबूरी होगी, शौक नहीं होगा।
जो किसान शहीद कोई और मदद मांगना का या सेंट्रल गवर्नमेंट भी चाहे कि उसे मदद करे।
हाँ देखिए, चाहिए तो सही सेंट्रल गवर्नमेंट को, उन्होंने पहले भी नहीं कुछ दिया, अब भी नहीं है। पंजाब गवर्नमेंट ने पाँच लाख का अनाउंसमेंट बोली है, अच्छी बात। आज उनके पैतृक गांव में बारह बजे उनका अंतिम संस्कार होगा। जो वहाँ के आसपास के गांव है वो जरूर उस ये शहीद है पूरे किसान मजदूर आंदोलन का, वहाँ पहुँचना चाहिए। उनको जो है पूरे सम्मान के साथ उनका संस्कार किया जाना चाहिए।
किसानों को क्या संदेश दे कि संयम बनाए रखें, क्योंकि काफ़ी दिन हो गए उनको भी आक्रोश जारी कि अभी तक बात नहीं सुनी गई।
देखिए, इस तरह का कोई नहीं है। किसानों के पास संयम है, धैर्य है, वो बैठे हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। हाँ, किसान के मन में गुस्सा जरूर है, जिस तरह से जो कुछ हमारे ऊपर जबर किया जा रहा है और जिस तरह से हमारी मांगों को इग्नोर किया जा रहा है, जिस तरह से मंत्री महोदय के बयान आते हैं, ये बातें संभव नहीं है, तो इन इन, इन बयानों के ऊपर जो आक्रोश है और हम चाहते हैं कि बिल्कुल इसका सही ढंग से हल निकले। और कहते हैं ये देश सभी का है, फांसी फिरकूवादी एजेंडा इस देश का नहीं हो सकता। ये देश सेकुलर देश है, सभी का देश है। ये एजेंडे पर देश को बढ़ना चाहिए और आगे जाना चाहिए, सभी आ, का ये देश है। और हम कहते हैं हमें अपनी मांगों को मनाने के लिए इस देश का संविधान पीसफुली ढंग से आंदोलन करने का हक देता है, जो भारत सरकार को हमसे छीनना नहीं चाहिए।
अजय मिश्रा टेनी को अगर होगा।
ऐसा नहीं है ना, आप तोड़ के नहीं कह सकते एक बात को भी एक मंत्रिमंडल से निकाल दिया तो क्या किसान आंदोलन खत्म हो जाएगा, ऐसी बात नहीं है। सभी बा, बातें इंटरकनेक्ट करती है। हम तो बोल रहे हैं आप ऑर्डिनेंस लाइए, एम एस पी कानून के ऊपर आगे बढ़ा जा सकता है, ये गतिरोध टूटेगा, ये आपके हाथ में, आप यकमुक्त ऑर्डिनेंस कर सकते हैं। आगे की बातों के लिए आगे कुछ प्रक्रिया बनाकर बढ़ा जा सकता है।